हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गणेश, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel super tech Ganesh में। तो दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे कि आप अपने Aadhar card से Bina atm card ke upi pin kaise set कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपके पास atm card नहीं है और आप फ़ोन पे, गूगल पे या फिर किसी भी यूपीआई एप्लीकेशन का यूज करना चाहते हैं तो एनपीसीआई की ओर से नया फीचर्स आ चुकी है। अब आप Bina atm card ke सिर्फ Aadhar card se upi pin set कर सकते हैं, या फिर upi pin को अगर आप रीसेट करना चाहते हैं तो आप Aadhar card से कर सकते हैं। तो कैसे आपको Aadhar card से यूपीआई का यूज़ करना है, कैसे आप Aadhar card के थ्रू upi pin set करेंगे, इस बारे में आपको इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी स्टेप बाय स्टेप देने वाला हूं। तो अगर आप भी Aadhar card से यूपीआई का यूज़ करना चाहते हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट वॉच जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आप Aadhar card से यूपीआई का यूज़ करना चाहते हैं, Aadhar card से upi pin set करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको एनपीसीआई की ओर से जारी की गई एप्लीकेशन भीम यूपीआई को आपको अपने मोबाइल में पहले इंस्टॉल करना है। जैसा कि देख सकते हैं मेरा पहले से इंस्टॉल किया हुआ है तो मुझे ओपन का ऑप्शन मिल रहा है। अगर आपका इंस्टॉल नहीं किया हुआ है तो आप गूगल प्ले स्टोर में आके भीम यूपीआई ऐप को इंस्टॉल कर लेंगे। इसके बाद आप ऐप को ओपन करेंगे। अब दोस्तों ऐप आपके सामने लोडिंग होके आएगा, यहाँ पे आपको कुछ सेकंड वेट करना है। अब जैसे ही ऐप ओपन होगा आपको सबसे पहले लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ से आप लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेंगे। आप इंग्लिश, हिंदी या फिर जो भी लैंग्वेज में इस ऐप को चलाना चाहते हैं उस लैंग्वेज को आप सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि मैं इंग्लिश को सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब जैसे आप लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेंगे तो आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर आपका यहाँ पे वेरीफाई होगा। तो यहाँ पे लिखा गया है please allow access for SMS call and location optional for a seamless Bhim experience. तो आपको यहाँ पे प्रोसीड बटन दिख रहा है, प्रोसीड पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे प्रोसीड पे आप क्लिक करेंगे आपके डिवाइस का लोकेशन को आपको यहाँ पे अलाउ करना है, आप अलाउ कर देंगे। आपको फ़ोन कॉल को भी अलाउ करना है, एसएमएस मैसेज को भी अलाउ कर देना है। आप देख सकते हैं आपके मोबाइल नंबर पे, सॉरी आपके मोबाइल पे जो भी सिम कार्ड लगा हुआ है, सिम वन सिम टू, आप उसको सिलेक्ट कर लेंगे। और आप किस नंबर से यूपीआई का यूज़ करना चाहते हैं, किसमें आपका बैंक अकाउंट लिंक है, उस मोबाइल नंबर को आप सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि मैं सिम को सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब जैसे सिम सेलेक्ट करेंगे आपका जो मोबाइल नंबर है वो यहाँ पे वेरीफाई किया जाएगा। आपको यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है। तो देख सकते हैं तीन स्टेप में यहाँ पे वेरिफिकेशन होगा। तो यहाँ पे वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है। अब आपके सामने इस प्रकार इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको पासकोड क्रिएट करने का ऑप्शन मिलेगा, ताकि आप दोबारा जब भी अपने भीम यूपीआई ऐप में लॉगिन करेंगे तो आपको पासकोड एंटर करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो आप यहाँ से फोर डिजिट पासकोड अपना हिसाब से क्रिएट कर ले। दोस्तों ध्यान रहे आपको दोनों जगह एक ही पासकोड को एंटर करना है। जैसे कि एंटर पासकोड में आपको फोर डिजिट पासकोड डालना है, इसके बाद री एंटर पासकोड वाले ऑप्शन पे भी वही वाला पासकोड डाल देना है। इसके बाद आपको कीपैड पे यहाँ पे सही का आइकन दिख रहा है, आपको क्लिक कर देना है। आप यहाँ पे सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएंगे। दोस्तों आपका रजिस्ट्रेशन भीम यूपीआई ऐप में हो जाएगा। यहाँ पे आपको कुछ सेकंड वेट करना है, प्लीज़ वेट का आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा।
तो दोस्तों अब जैसे आप पासकोड क्रिएट करेंगे, इसके बाद आपको बैंक अकाउंट सेलेक्ट करने का यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा कि आप किस बैंक खाते को अपने यूपीआई में लिंक करना चाहते हैं, यूपीआई ऐप किस बैंक खाते में क्रिएट करना चाहते हैं, आपका जो भी बैंक अकाउंट है उसको आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। दोस्तों मैं आपको आगे बताऊंगा कि अभी कौन-कौन सा ऐसे बैंक है जहां Aadhaar upi pin set करने की फैसिलिटी दी हुई है। फिलहाल मैं यहाँ पे आपको एग्जांपल के थ्रू किसी भी बैंक अकाउंट को दिखा रहा हूँ। तो चलिए मैं यहाँ से अपना बैंक अकाउंट को सिलेक्ट कर लेता हूँ। मैं यहाँ से स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को सिलेक्ट कर लेता हूँ अपना बैंक को। मैं बैंक के नेम पे क्लिक कर देता हूँ, आपको भी बैंक नेम पे क्लिक कर देना है। अब आपका जो बैंक अकाउंट है वो यहाँ पे आ जाएगा। दोस्तों आपका इस मोबाइल नंबर में जो भी बैंक अकाउंट लिंक होगा वो ऑप्शन आपको मिलेगा। जैसे कि मेरे इस मोबाइल नंबर में मेरा दो दो बैंक अकाउंट रजिस्टर्ड है, तो इसमें आपको एक बैंक अकाउंट को सिलेक्ट कर लेना है कि आप किस बैंक खाते में यूपीआई पिन क्रिएट करना चाहते हैं, किसमें आप यूपीआई यूज़ करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ से बैंक अकाउंट को सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब आपको यहाँ पे वेट करना है, कुछ सेकंड आप वेट करेंगे। तो अब आपका जो बैंक अकाउंट है वो यहाँ पे सक्सेसफुली आपके भीम यूपीआई के साथ लिंक हो जाएगा। अब आपको बैंक अकाउंट का यूज़ करने के लिए, यानी मनी ट्रांसफ़र करने के लिए, मनी रिसीव करने के लिए, यूपीआई का यूज़ करने के लिए आपको सेट upi pin का यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है। आपको सेट upi pin वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। दोस्तों अब जैसे आप सेट upi pin वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपके सामने upi pin set करने का ऑप्शन यहाँ पे आएगा। आपको दो ऑप्शन मिलेगा, एक डेबिट कार्ड का और एक आधार नंबर का। अगर आपके पास एटीएम डेबिट कार्ड है तो आप डेबिट कार्ड के थ्रू upi pin set कर सकते हैं। अगर आपके पास डेबिट कार्ड atm card नहीं है तो आप आधार नंबर को यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। चलिए मैं आधार नंबर को सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे आप आधार नंबर को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, इस प्रकार आपके सामने लिखा हुआ आएगा। यहाँ पे लिखा है kindly proceed only of you have the mobile number registered with bank account and Aadhaar card to UPI pin at Bhim. तो दोस्तों यहाँ पे बताया गया है कि आपका जो मोबाइल नंबर है वो आपके बैंक अकाउंट के साथ और Aadhar card के साथ वही वाला सेम मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, तो ही आप Aadhar card से upi pin set कर पाएंगे। तो ये यहाँ पे मैंडेटरी किया गया है। अगर आपके Aadhar card में और बैंक अकाउंट में अलग-अलग मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा तो आप यहाँ से upi pin को सेट नहीं कर पाएंगे। तो अगर आपके पास सेम मोबाइल नंबर लिंक है तो आपको यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करना है। प्रोसीड पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे कुछ टर्म और कंडीशन आपको बताई जाएगी, आप इसको रीड करके एक्सेप्ट बटन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप एक्सेप्ट बटन पे क्लिक करेंगे, आपके सामने upi pin set करने का पेज आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं create 4 digit upi pin using your Aadhaar details. तो देख सकते हैं यहाँ पे आपको upi pin set करने के लिए यहाँ पे आधार नंबर का लास्ट 4 डिजिट आपको इस वाले बॉक्स पे एंटर कर देना है, यानी जो लास्ट का 4 अंक आपके Aadhar card में है वो आप डाल देंगे। जैसे आप अपना लास्ट 4 डिजिट Aadhar card का डाल देंगे, आगे आपको ऑप्शन मिलेगा upi pin set करने के लिए। पहले आपको Aadhar card के थ्रू एक ओटीपी भेजा जाएगा, वो ओटीपी आपको एंटर करना है। इसके बाद आपको बैंक के थ्रू से एक ओटीपी भेजा जाएगा, वो ओटीपी एंटर करने के बाद आपको वेरीफाई करने के बाद अपना 4 डिजिट upi pin set करने का ऑप्शन मिल जाएगा। आप वहां से अपने हिसाब से 4 डिजिट upi pin डाल के सबमिट कर देंगे तो आप आपका जो यूपीआई पिन है, जो यूपीआई है, वो यहाँ पे सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा, सेट हो जाएगा। तो इस प्रकार दोस्तों आप Aadhar card से upi pin को सेट कर सकते हैं। अब दोस्तों इसके बाद अगर आपको फ़ोनपे में भी बैंक अकाउंट को जोड़ना है, गूगल पे में जोड़ना है या फिर पेटीएम में जोड़ना है तो आप जोड़ सकते हैं। इसके लिए आप फ़ोनपे में अकाउंट क्रिएट करेंगे। इसके बाद आप अपने प्रोफाइल आइकन पे क्लिक करेंगे। आप प्रोफाइल आइकन पे जैसे क्लिक करेंगे आपको ऐड बैंक अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ से आप जिस भी अकाउंट में भीम यूपीआई में upi pin set किए हुए हैं वही वाला बैंक अकाउंट को आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। अब जैसे आप बैंक अकाउंट को सिलेक्ट करेंगे आपका मोबाइल नंबर यहाँ पे फीडिंग किया जाएगा। पे जो आपका बैंक अकाउंट है वो सक्सेसफुली यहाँ पे ऐड हो जाएगा। देख सकते हैं अकाउंट एडेड सक्सेसफुली, आपको डाउन बटन दिख रहा है, डाउन पे आपको क्लिक कर देना है और आपको यहाँ पे कुछ यहाँ पे इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो आपको होम पेज पे आ जाना, आप देख सकते हैं आपका जो बैंक अकाउंट है वो यहाँ पे सक्सेसफुली ऐड हो चुका है। तो दोस्तों इस प्रकार आप अपने Aadhar card से upi pin set कर सकते हैं अगर आपके पास atm card नहीं है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं अभी ये फैसिलिटी कुछ ही बैंकों में दी गई है, फिलहाल अभी सभी बैंकों में नहीं आई हुई है। तो आप ट्राई कीजिए, हो सकता है आपके भी बैंक में आ गया होगा। तो आप इस प्रकार अपने Aadhar card के थ्रू upi pin को सेट कर सकते हैं। कैसे आपको सेट करना है कंप्लीट जानकारी मैंने आपको इस वीडियो में दे दी है। आशा करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर हमारे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो वीडियो में कमेंट कीजिए और हाँ वीडियो को आगे शेयर ज़रूर करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।